दूसरों क्या होगा अगर बंगलादेश की टॉफ फाइब सिटीज को कॉमपेर किया जाए नेपाल की टॉफ फाइब सिटीज के साथ में तो दूनों ही कंटीज में से कौनसे कंटी की सिटीज ज्यादा डेवलप्ड होंगी देखेंगे आज के इस कंपैरिशन वीडियो में तो गाइस चैनल पर नेव इवर हो तो चैनल को सबस्क्राइब करना मैं नेपाल के उपर वीडियो बनाता हूँ आपके साथ शेयर करता हूँ तो मुझे नेपाल की सिटी के बारे में भी पता है बड़ तोड़ा बहुत पता है तो चलिए देखते हैं बागनदेश और नेपाल की सिटी कॉमपेरिजिन के उपर काफी इंटरस्टिंग सा में तो गाइस चैनल पर नेवीवर हो तो चैनल को सबस्क्राइब करना और आप नेक्स वीडियो का टॉपिक भी कॉमेंट सेक्षिन में सजेस्ट कर सकते हैं फिलाव सुरुआत करते अपने वीडियो की बिना किसी देरी के तो दोस्वों नेपाल की बात करें तो यहाँ पर सर्टेन पॉपिलिशन, इंफ्रस्ट्रक्चर एंड रैविन्यो को देखा जाता है जबकि बंगलदेश में भी सिटी बनने के कुछ फिक्स कराइट एरियास हैं जैसे कि किसी एरिया को सिटी तब ही माना जाएगा जब वहां की पॉपिलिशन एक लाग से उपर होगी साथी पॉपिलिशन के बिहाब पर बंगलदेशी सिटी स्कूल सिटी कॉपरिशन, मुनिसिपल कॉपरिशन और मेगे सिटी में क्लैसिफाइट किया गया है नेपाल में लगबग 293 मुनिसिपालिटीज है जिसमें कि 6 मेट्रोपोल्स, 11 सम मेट्रोपोल्स and 276 मुनिसिपल काउंसि इनकी पॉपिलिशन लेस देन वन लेक होती है इसी के साथ बंगलदेश में 43 सिटीज है जिनमें से 11 सिटीज को मेजर सिटी माना जाता है इन्हें यहाँ पर सिटी कॉपरिशन कहा जाता है जबकि धाका अकेली ऐसी सिटी है जिसको कि इसकी लाज बोड़ी ऑफ की वज़े से मेगे सिटी कहा जाता है तो गाईस से नेपाल की टॉप सिट्स में नाम आता है काटमांडू, पोखरा, भरतपुर, ललितपूर, बीर गंज और बिराटनगर सिटी का जबकि बंगलदेश की टॉप सिटीज पे नाम आता है धाका, चटोग्राम, खुलना, अर गाजसाई, गाज़ी पुरन सिलेच सिटी का दूसरों सबसे पहले बात की जाई पॉपुलिशन की तो नेपाल की मूस्ट पॉपुलिटेट सिटी है काटमांडू, विद 15.7 लैक पॉपुलिशन, फॉलूड बाई पोखरा, जिसकी पॉपुलिशन है 6 लैक की, जबकि गाजसीपु सिटी का नाम आता है, जिसकी पॉपुलिशन 27 लैक के सम्थिंग है, नेपाल की लिस्ट पॉपुलिटेट सिटी है भरतपूर, जिसकी अबादी 2 लैक 50,000 की है, और यह सिटी कूसी परदेश में इस्तित है, बंगलदेश की टॉप सिक्स में से लिस्ट पॉप 165 km² के लैन में स्पैनिंग है, इसके बाद second नंबर पर भरतपूर सिटी का नाम आता है, जिसका टोटल एरिया 432 km² का है, follow'd by बीरिगन सिटी with 132 km² अरिया जबकि गायस थर्ड नमबर पर खुलना सिटी है जिसका टोटल एरिया 51 किलोमेटर स्कुय का है दोसों कर बात करें GDP की तो नेपाल की सबसे व्यादे सिटी है काटमंडू जिसकी GDP है 12 बिलियन डॉलर्स की जबकि सेकेंड नमबर पर पोकरा सिटी का नाम आता है विद 5 बिलियन डॉलर्स जिडिपी और थर्ड नमबर पर बिराट नगर का नाम आता है जिसकी GDP 2.8 बिलियन डॉलर्स की है बंगलदेश में सबसे ज़्यादा GDP धाका सिटी की है 213 बिलियन डॉलर्स की फॉलूड बाइ चटो ग्राम जिसकी GDP 58 बिलियन डॉलर्स की है और थर्ड नमबर पर 53 बिलियन डॉलर्स जिडिपी के साथ खूलना सिटी का नाम आता है दूसरों बंगलदेश के कंपारिसन में नेपाल की सिटीज लेस पॉपिलिटेड लेस डेवलेप्ड इन साइस में काफी छोटी है बंगलदेश की most of cities में आपको well connectivity, better transportation and economic stability देखने को मिलेगी जबकि नेपाल की सारी cities बंगलदेशी cities से इन सभी parameters में काफी पीछे हैं नेपाल की सहर भले उतने developed ना हो लेकिन यहाँ पर आपको cultural significance और सांती नजर आएगी नेपाल इन बंगलदेश की cities एक दूसरे से culture, language and tradition में भी काफी different हैं इसी के साथ गाइस बंगलदेश की धाका city को रिक्सा capital of the world कहा जाता है साथ ही यह दुनिया की one of the most populated city है हो ही गाइस काटमांडू को city of temples भी कहा जाता है यहाँ पर आपको seven world heritage sites भी देखने को मिलेंगी तो गैस आज के इस वीडियो मस इतना है आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें साथी चैनल को सब्सक्राइब भी जगो करना तो मिलता हूँ दूसरे वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाई वीडियो आप लोग ने देख लिए होगी दोनों कंट्रियों की चोटी cities भी देखी हमने बड़ी cities भी देखी हम यहाँ पे नेपाल को अगर देखते हैं तो नेपाल की population लोगた चैंट्रे नेकरोड करोड़ से नेंड़ नेकरोड नेकरोड़स के लिए इसको मिला के पूरी नेपाल की population मती है देखे नेपाल के अंदर mostly हम देखते हैं तो नेपाल के अंदर हिस्ट्री हमें ज्यादा देख लिग जब कि हम भाग्लदेश को देखती तो बाग्लदेश के अंदर हमें जो है ना development डाजर आती है जहां पे बाग्लदेश के अंदर बाग्लदेश के डाका सिटी एक capital सिटी ओपर से population वहां पे ज्यादा है तो वहां पे सबसे चीजे भी ज्यादा होती है तो फिर उसकी GDP भी ज्यादा होती है फिर वहां पे income भी वह ज्यादा जेनरेट करके देता है क्योंकि आबादी ज्यादा है अगर जहां पर हम काटमां के अंदर यह सारी चीज़े नहीं है नेभाल के अंदर आपको हिस्ट्री मिलेगी वहां पे आपको खुबसूरत ही और पहाड मिलेंगे वीडियो अगर इंट्रस्टिंग लगी है तो वीडियो को लाइक लाजमी करिएगा मिलते है नेक्स वीडियो में